मेरे प्रिय शिष्यों, साधकों और आज के हमारे सभी प्रबुद्ध नवीन दर्शकों, स्वागत है आप सभी का जन्म Kundali vishleshan के इस विशेष कार्यक्रम में। किस्मत अगर साथ दे और कुंडली का नाइन्थ हाउस भाग्य स्थान मजबूत हो तो व्यक्ति कम समय में ही दौलत, शौहरत यानी धन दौलत के साथ वो बहुत ज्यादा फेमस भी हो जाता है। वहीं जब किस्मत खराब होने लगती है तो शोहरत को बदनामी में बदलते हुए ज्यादा देर नहीं लगती है। आज का मेरा kundali vishleshan 45 साल और 7 महीने यानी 45 ईयर ओल्ड एंड 7 मंथ के एक व्यक्ति पर आधारित होगा। इन्होंने पहले जॉब की, फिर ये जो बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन के फील्ड में गए और बिल्डर बन गए और बहुत कम उम्र में पिछले 15 साल में इन्होंने बहुत धन कमा लिया। धन कमाने के बाद नए नए शौक इनके पैदा हो गए, जिसमें कुछ इन्होंने विदेश यात्राएं की, शराब पीने लगे, सिगरेट पीने लगे, उसके बाद सिगार पीने लगे, बड़ी अच्छी गाड़ियां आ गई। शौक ऐसे पल गए जिसमें एक गर्लफ्रेंड भी इनके साथ में बन गई। वैसे तो कई महिलाओं के साथ संबंध रहे, लेकिन एक बहुत अच्छी इन्होंने गर्लफ्रेंड बना ली। ये बहुत अच्छी शब्द और शायद इनकी दौलत को देखकर वो लड़की गर्लफ्रेंड बनी, ऐसा इनकी पत्नी ने कहा है। ऐसा जब पत्नी को पता लगा तो उन्होंने थोड़ा अपोज किया, लेकिन ज्यादा वो अपोज इसलिए नहीं कर पाई क्योंकि चुप रहना पड़ा। कारण क्या था कि पत्नी बहुत साधारण परिवार से है और पति ने बहुत बार इनके परिवार की फाइनेंशियल मदद की है, तो अब ये ज्यादा बोल नहीं पाई। अब दरअसल हुआ क्या कि पिछले महीने 16 जून 2018 को एक बिल्डिंग का काम चल रहा था और ये बिल्डर और इनकी गर्लफ्रेंड और दो मजदूर ये साथ में बैल्कनी में खड़े थे। अचानक से वो बैल्कनी का हिस्सा गिर पड़ता है और ये सब के सब धराशायी जमीन पर आ जाते हैं, लेकिन उसी वक्त इनकी गर्लफ्रेंड की मृत्यु हो जाती है और बाकी लोगों को कुछ फ्रैक्चर और चोटें आती है। अब बिल्डर को शक है कि इनकी पत्नी ने तंत्र प्रयोग करवाया है और दूसरा गर्लफ्रेंड के घर वालों ने बिल्डर पर जान से मार देने का केस भी दर्ज करवा दिया है। इन्हीं सब के चलते ये काफी हद तक परेशान भी है और दुखी भी हैं और इनको एक मलाल भी है कि मैं मेरी वजह से एक लड़की को जान से हाथ धोना पड़ा, बदनामी भी हुई और उन्होंने जब केस कर दिया है तो अब ये आगे पूछना चाहते हैं कि क्या होगा। इनको ऐसा लगता है कि मेरी अच्छी पत्नी है और परिवार है, उसके रहते मैंने ये सब गलत काम किए, शायद इसी की सज़ा मुझे मिली है, लेकिन इसकी सज़ा तो मुझे मिलनी चाहिए थी कि मैं अगर बिल्डिंग से गिर जाता, गिरा भी था तो मेरी मृत्यु होनी चाहिए थी, लड़की की क्यों हुई। तो उनको और ज़्यादा शक है कि लड़की को मरवाने के लिए हो सकता है मेरी पत्नी ने कोई तंत्र प्रयोग किया हो। तो अब ये जानना चाहते हैं कि मेरी आखिर जिंदगी आगे कैसे चलेगी। आइए देखते हैं 45 साल और 7 महीने के इस ठेकेदार की कुंडली, क्या है इनके Graho ka khel.
इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर जो ये कुंडली देख रहे हैं, इसे कर्क लगन की कुंडली कहते हैं, चार नंबर की। लग्नेश बनते हैं चंद्रमा, जो कि मन और मस्तिष्क के लॉर्ड हैं। और जो इलेवेंथ हाउस में देखिए, जहाँ पर शनि और चंद्रमा का विष दोष बना हुआ है, इलेवेंथ हाउस जहाँ दो नंबर लिखे हुए हैं, वहाँ पर सेवंथ हाउस जो कि बिजनेस का भी और पत्नी का भी है, और साथ में एट्थ हाउस जो कि पत्नी से सुख का भी है, और साथ में सेवंथ हाउस कई बार मैंने आपको बताया भी है कि girlfriend, boyfriend relationship, extra marital affair, इनके भी लॉर्ड यहाँ पर शनि बनते हैं। ये दोनों ही परिस्थिति में शनि और चंद्रमा का विष दोष इलेवंथ हाउस में बना। आपने काम किया बिल्डिंग का, जो कंस्ट्रक्शन प्रॉपर्टीज रिलेटेड सारे काम शनि के होते हैं, इनकम हाउस में विराजमान है, इसलिए आपने उसको जो है अपनाया। दूसरा, इधर पत्नी भाव के लॉर्ड शनि बनते हैं जो विष दोष जहर बना चुके हैं, तो आपने अपनी पत्नी के साथ भी संबंध खराब रखे और जिस गर्लफ्रेंड के लिए आपने सब कुछ दाव पे लगाया वो गर्लफ्रेंड भी आपकी आज जिंदा नहीं है। विष का मतलब है जहर। ऐसे लोगों को धरती पर रहते हुए ही जीते जी ही बहुत सारे अपने गलत कर्मों के फल भोगने पड़ते हैं। शायद इसी का नतीजा है कि इतना बड़ा दोष हुआ। लेकिन ये बात में भी सच्चाई है कि तंत्र प्रयोग, जादू टोना, टोट टोटका, नज़र, बद्दुआ, ये सब चीज़ें विष दोष में ज़्यादा देखी जाती है। तो मैं ये नहीं कह सकता कि आपकी पत्नी ने तंत्र प्रयोग किया होगा, क्योंकि जब मेरी आपके लेटर और फ़ोन के द्वारा उनसे बात हुई तो उनका ऐसा कोई मानना नहीं है। लेकिन बद्दुआ, एक औरत जब बद्दुआ देती है तो फिर तो एक बार तो त्रिलोकी के नाथ भी हिल जाते हैं। इसलिए कभी भी अपनी पत्नी को, अपनी माँ को, बेटी को, बहन को दगा मत दीजिएगा, उनके साथ धोखा मत करिए। अब आइए उस योग और दोष की बात करते हैं जिसकी वजह से इन्होंने बहुत कुछ कमाया और अब ये सब कुछ गंवा रहे हैं। क्या कारण है? आइए एक नजर। ट्वेल्थ हाउस जहाँ पर तीन नंबर लिखा हुआ, वहां केतु विराजमान है। केत छुड़ावे खेत। जितने भी लोगों को ट्वेल्थ हाउस पर राहु केतु का प्रभाव होगा, जीवन में एक बार या कई बार कोर्ट कचहरी, नुकसान नुकसान, पैसा फंसना, धोखे, इस प्रकार की चीजें ज्यादा बनती है। तो ट्वेल्थ हाउस और थर्ड हाउस जहां पर तीन और छह नंबर लिखे हुए हैं, इसके लॉर्ड बुध बनते हैं। वो फिफ्थ हाउस में विराजमान है, वो भी शत्रु राशि के मंगल के घर में। लेकिन यहाँ पर फोर्थ हाउस जो अपने मकान का, गाड़ी, सुख सुविधाओं का होता है, इलेवंथ हाउस जो कि प्रॉफिट का होता है, ये दोनों मिलकर एक लग्जरी जीवन देते हैं, जो कि लक्ष्मी नारायण योग आपको त्रिकोण में बना है। इसी योग की वजह से आपने जीवन में सब कुछ पाया और यही वृश्चिक राशि के शुक्र कई बार एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर और गलत संगत में डाल देते हैं, जो आपको डाला भी है। अब बात करते हैं उस दोष की, जिस दोष की वजह से अब आप मुसीबत में पड़ गए और आगे भी ये जारी रहेगा। सिक्स हाउस जहाँ पर नौ नंबर लिखे वहाँ पर गुरु राहु का chandal dosh है और सूर्य राहु का ग्रहण दोष है। इन दोनों की दृष्टि ट्वेल्थ हाउस पर जा रही है, जिस वजह से आपका अगला डेढ़ साल बहुत खतरनाक जाएगा। हो सकता है आपको जेल भी जाना पड़े, वो भी गैर इरादतन हत्या के मामले में।
अब बात करते हैं एक और सुखद योग की। नाइन्थ हाउस जो कि भाग्य का होता है, उसके लॉर्ड बृहस्पति बनते हैं, जो स्वग्रही है सिक्स हाउस में, और चार दस का संबंध है। सेकंड हाउस के लॉर्ड सूर्य और जैसा मैंने बताया राहु के साथ विराजमान होने से चांडाल और ग्रहण दोष बना। अब बात करते हैं व्यापार की। व्यापार भाव के लॉर्ड, जहाँ पर सात नंबर लिखे हैं, वो मैं पहले भी बता चुका हूँ कि शनि इलेवंथ हाउस में विराजमान है। और यहाँ पर व्यापारेश दोनों पर मंगल की चौथी और आठवीं दृष्टि। ये एक विचित्र राजयोग है कि मंगल जो है वो शनि का खेल बिगाड़ देता है। मंगल की चौथी दृष्टि व्यापार भाव है, हालाँकि उच्च के घर पर दृष्टि एक प्लस पॉइंट है, लेकिन आठवीं दृष्टि से शनि को भी देख रहे हैं। इस वजह से ये कई बार आप जैसे मंगली भी हैं तो हो सकता है आपकी पत्नी ना मंगली हो या आपको पत्नी पूरा सुख नहीं देती हो या आप उनके साथ जीवन अच्छे ढंग से यापन नहीं कर रहे हो, जो कि आपको बाहर भटकने पर मजबूर किया। ये मंगली और नॉन मंगली के वजह से भी हो सकता है। 24 जनवरी 2020 तक आपको शनि की ढैया रहेगी, जिस वक्त तक आपका समय बहुत ज़्यादा खराब है, प्यार मोहब्बत से सब चीज़ों को मैनेज करते आपको निकालना होगा, नहीं तो आपने जितना कुछ कमाया है वो सब डेढ़ साल में आपका कोर्ट कचहरियों में निकल जाएगा। वर्तमान में गुरु में केतु की दशा जो 22 जून 2019 तक है, यानी तकरीबन एक साल से कम का समय ज़रूर है, लेकिन बहुत समय आपको संभल के निकालना पड़ेगा। अब देखते हैं नवमांश कुंडली क्या कहती है, क्योंकि अगर लगन को नौ बार रिफाइन किया जाए तो नवमांश कुंडली निकलती है, जिसे देखे बिना आप पूर्ण रूप से जानकारी नहीं दे सकते हैं। ये देखिए, वर्गोत्तम नवमांश, बड़ा ही सुखद। लगन भी चार नंबर से था, यहाँ पर भी चार नंबर से है। ये एक भाग्यशाली काम करवाता है। ट्वेल्थ हाउस जिसकी हम बात कर रहे हैं लीगल कॉम्प्लिकेशन की, उसके लॉर्ड बनते हैं ट्वेल्थ हाउस के लॉर्ड बनते हैं यहाँ पर बुध, और बुध फोर्थ हाउस में सिक्स हाउस के लॉर्ड बृहस्पति के साथ विराजमान एक वीक पॉइंट है। इसी योग की वजह से, और जैसा मैंने शुरुआत में कहा था कि विष दोष आपके लगन में बना हुआ है, उस वजह से कई बार बददुआ, जैसे पत्नी ने तंत्र प्रयोग कुछ नहीं किया, ये तंत्र प्रयोग वाली कुंडली नहीं, लेकिन बददुआ कई बार एक औरत जब अपने पति को किसी और के साथ देखती है तो निश्चित रूप से वो महाकाल भी एक बार तो हिल जाए। तो ऐसी अवस्था में अपनी पत्नी को कभी भी धोखा मत दीजिएगा आप लोग। फोर्थ हाउस में विराजित गुरु की नवमी दृष्टि ट्वेल्थ हाउस पर है, जो काफी हद तक आपको बचा लेंगी, लेकिन ट्वेल्थ का मंगल मिथुन राशि का आपके लिए वीक पॉइंट है। लगन कुंडली में वृश्चिक राशि जो मंगल की है उसमें बुध थे, या नवमांश में बुध के घर में मंगल चले गए, ये दोनों ही वीक पॉइंट है आपके। सेकंड हाउस की अगर हम बात करें तो उसके लॉर्ड बनते हैं सूर्य, वो टेंथ हाउस में विराजित है, वो भी उच्च राशि के। ये कुछ हद तक आपके चांसेस बनते हैं कि आप कोर्ट कचहरियों में अपने आप को एक प्रकार से बाइज्जत बरी भी करवा सकते हैं। हालाँकि फोर्थ हाउस में विराजित गुरु की भी सातवीं दृष्टि टेंथ हाउस पर है, जो कि सूर्य पर और बल देने की कोशिश कर रहे हैं।
व्यापार भाव के स्वामी या पुनः शनि बनते जो अपने व्यापार भाव को शुभ दृष्टि से लगन में कर्क राशि के देख रहे हैं। तो इस कुंडली के अंदर एक झटका भगवान ने आपको दिया है। अगले डेढ़ साल में बहुत सारे और झटके भी आपको मिल सकते हैं। जितना आप संभल के चलोगे, अभी भी आप भगवान से, पत्नी से, परिवार सबसे माफ़ी मांगिए और अपने कर्मों को सही ढंग से करिए। जब हम कई बार, आज देखिए, बहुत सारे लोग बुज़ुर्ग अवस्था में जेल में हैं तरह तरह की यात्राएँ भोग चुके तरह तरह के कष्ट भोग रहे हैं। जवानी में बहुत अच्छे ढंग से एंजॉय किया, प्रौढ़ अवस्था में एंजॉय किया, गलत तरीके से पैसा कमाया, बहुत सारी चीज़ें की और बुढ़ापे में जेल में। बहुत सारे संत महात्मा, जो बुढ़ापा होता है कि अब तो चैन से घूमेंगे, आराम करेंगे, जीवन में कुछ साधनाएँ, भगवान का नाम लेंगे तो आज जेल की चक्की पीस रहे हैं। इसलिए कभी भी अपने अच्छे समय में बुरे कर्म ना करें और ना ही बुरे समय में किसी बुरे विचारों को लेकर आए। कुछ उपाय बता रहा हूँ जो आपको इस कष्ट से काफ़ी हद तक निकाल सकता है। विष दोष नाशक साधनाएँ आपको करनी है। माँ बगलामुखी अनुष्ठान संपन्न करवाइए। सवा नौ रत्ती का पुखराज और मोती धारण करें। मंगल भात पूजा उज्जैन में जाकर करवाएँ और ग्रहण दोष शांति के लिए योग्य कर्मकांडी पंडितों के द्वारा आपको विशेष पूजन करवाना है तथा तांबे का कड़ा राइट हैंड में आपको धारण करना है। और अपने पति पत्नी दोनों और परिवार सहित उज्जैन में जाकर इस पूजा को करवा कराएँ तो मंगली दोष का भी शांति होगी और साथ में इस कष्ट से भी आप निकल जाएँगे। तो ये था इनकी जन्म कुंडलिका का विश्लेषण। अगर आप ऐसी या किसी और प्रकार की तकलीफ़ से गुजर रहे हैं, मैं करूँगा आपकी समस्याओं का समाधान। आज के लिए बस इतना ही। मुझे अपनी वाणी को यही विराम देने के लिए इजाज़त दीजिए। नमस्कार।
Gurudev Suresh Shrimali जी से व्यक्तिगत मिलने के लिए संपर्क करें।
मेरे प्रिय शिष्यों और सभी प्रेमी दर्शकों, आपकी समस्याओं का समाधान और सवालों के जवाब देने के लिए मैं हमेशा प्रयासरत रहता हूँ। आप में से ज़्यादातर लोग मुझसे पर्सनली मिलना चाहते हैं, तो उनके लिए आपके शहर या नजदीकी शहर की मैं कुछ डेट्स दे रहा हूँ, जहाँ पर आप मुझसे वो सब कुछ जान पाएँगे जो आपके लिए जानना ज़रूरी है। समस्या चाहे कोई भी हो, लेकिन हमारे सभी ऋषि मुनियों ने हर समस्या का समाधान खोज निकाला है। तो आप आइए अपनी समस्या लेकर और मैं आता हूँ आप तक समाधान लेकर। कुछ डेट्स मैं अभी आपको बता रहा हूँ, जहाँ पर अगर आपका मिलना संभव हो तो एंड में बताए गए नंबर पर संपर्क करके आप अपना अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। चार अगस्त दिल्ली, पाँच अगस्त चंडीगढ़, दस अगस्त मुंबई, ग्यारह अगस्त इंदौर और बारह अगस्त को अहमदाबाद में आप सभी मुझसे पर्सनली मिल सकते हैं।
इसके लिए आपको मैं कुछ नंबर दे रहा हूं जहां पर आप संपर्क कर सकते हैं। Zero two nine one two seven double nine triple zero mobile number है nine three one four seven two eight one six five. मुझे आप सभी का इंतजार रहेगा। बहुत बहुत शुभकामनाएं। नमस्कार।
सावन माह में संपन्न करें महाकालेश्वर शिव शक्ति साधना। समस्त शिव साधनाओं का मिश्रण है। इस साधना से प्राणी सभी परेशानियों से मुक्त होकर सभी धर्मों, सभी रहस्यों को देख व समझ लेता है। यह साधना अकारण बाधा, संतान सुख, व्यवसाय दोष से मुक्त कर आपको महाकाल का आशीर्वाद देगी, जो अनंत है, चीर है, निर्बाध है, क्योंकि शिव इस सृष्टि का परम सत्य है। यदि आप भी रोग, ऋण, शत्रु, नौकरी, संतान सुख, दाम्पत्य जीवन की परेशानियों से ग्रसित है, तो इन सभी परेशानियों का सटीक समाधान है सर्व बाधा निवारक महाकालेश्वर शिव शक्ति साधना। अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 0291 243 2625, 98290 26625, 8955896625। Email info at the rate Graho ka khel dot com dot I N, website W W W dot Graho ka khel dot com dot I N.